सब्सक्राइब कीजिए वैदिक जोतिस चैनल को और शाथ बेल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहेगा आपका दिन, सुर्वात करते हैं आज के सुवेचार सी इंसान खुद के गलती पर सबसे अच्छा वकिल बन जाता है और दूश्रे के गलती पर सीधा जज बन जाता है उन पर भरोसा करें और वे आपके प्रती सच्चे होंगी उनके साथ अच्छा वैवहार करें और वे खुद को अच्छा दिखाएंगी मंजिल उन्ही को मिलती हैं जिनके सपनों में जान होती है पंग से कुछ नहीं होता दोस्तो आसलों में उडान होती है आज का पंचांग 17 दिसंबर 2021 देश शुक्रवार मारग शीश मास के शुक्ल पक्च के शतूर दशिति थी सुबत 7 बच कर 24 मिलट तक रहेगी आज का राहुकाल अर्था दिन का सबसे असुपसम में सुबह 10 बच कर 30 मिलट से 11 बच कर 33 मिलट तक रहेगा आज का भी जीद महुरत अर्था दिन का सबसे सुपसम में दुपहर 12 बच कर 1 मिलट से 12 बच कर 44 मिलट तक रहेगा आज श्यंद्रमा व्रिशब राशी पर संशार करेगी और आश्योरिय धनु राशी पर रहेंगी मीर राशी 17 दिसंबर 2021 देर शुक्रवार आपको कोई अप्रत्य असुत खुशखबरी मिलेगी यह आपके करियर या नीची जीवन से जुड़ी हो शक्ती है लेकिन इससे आपको वित्ति लाब भी होंगी इससे आपको भविश्य में भी इसी प्रकार के लाब उठाने का रास्ता दिखाए देखा आप अज बहुत अच्छे मूड में हैं और आपके आशावादिता और खुस्मजाजी से सभी प्रभावित होंगी दोस्तों परवार के साथ आनन लें कुछ चुनौतियां आएगी पर आप अपने प्रयासों द्वारा उनका सामना भी कर लेंगी अपना आत्म विश्लेशन तथा आत्म मन्थन करके अपने व्यक्तित्व में और अधिक निखार लाएंगी किसे ने कारे की रूप रेखा भी बन सकती है बढ़ रहे तनाओ की वज़े से जिम्मेदारियों को नजर अंदाश करने की गल्ती ना करी काम में मन लगाने की कोशिश आपके द्वारा की जाएगी खुद के लिए समय निकालना ठीक रहेगा लेकिन महत्वपूर्ण बातों पर भी द्वान दे अपने जिम्मेदारियों टालने की कोशिश ना करी युवाओं को प्राप्त हो रहे ओशर सकरात्मक साबित होंगी बड़े पैमाने पर यश्टुरन नहीं मिलेगा लेकिन अपिक्षा के अनुशार शुरुवात हो सकती है यदि प्रेम सम्मंधों की वज़े सा आपका ध्यान भटक रहा है तू रिलेशन्शिप्स से दूर रहना ही आपके लिए ठीक रहेगा पेट दर्द हो शकता है खान पान पर बारीकी से ध्यान देना होगा आपके अपिक्षा व्यव की इस्थिती जाद रहेगी इसलिए अनावश्यक खर्चों से परहेट करी खुद को साबित करने के लिए अभी और इतिक वेहनत करनी की जवरत है कोई भी निर्ना जिल्दबाची की बज़े सोस समझकर लेना जरूरी है बात करते हैं लव लाइफ की कुछ कहा सुनी जैसी इस्थिती बन सकती है समझदारी से काम लेवर ना इसका सरगर की विवस्ता पर भी पड़ेगा आज आप और आपका पार्टनर एक साथ मूविन के बारे में सोस सकती है एक बहुत अच्छे घर में रहनी के आपकी योशना में आपके पार्टनर बहुत अच्छे से आपकी सहायता कर सकती है हाला की मूट बदलने और खुसमिजज बनाने के लिए रूटीन में बदलाव के लिए आप किसी खुबसूरत जगह पर छुट्टिया मनानी या किसे सहासिक रूमान्चा क्याता की योशना बना सकती है बात करते हैं करियर की यह आपके लिए एक महान दिन है अब दुष्टों को अपने विचारों और अधरनाओं को पेश करने के लिए इस और शर्का बेसबरी से इंतचार कर रहे थे होशकता है कि आपकी माशूमियत और इमंदारी व्यंग और आकरमक्ता के रूप में लोगों को लगे क्योंकि लोग आपसे ये ज़ादा परशित नहीं है इसलिए शौधार रहे क्योंकि होशकता है कि इस थीत्या उस अनुपाद में आपका साथ ना दी जल्दी आपके सपने शकार होने वाले हैं आप अपनी कार्य चमता और नौलेज से कोई मुस्किल काम हल कर लेंगे कमीशन बीमस सम्मंदित कामों में अप्रत्या से सफलता मिलेगी नौकरी पेशर लोगों के उपर अत्यधिक कार्य भार रहेगा बात करते हैं शेहत की शर्दे और पॉल्यूशन से अपना बच्शाव रखें खासे जुखाम और वायरल बुखार होनी के आशंका है लापरवाही ना करें आपकी भावनाएं आज उपान पर रहेगी और आपको बहुत परशानी रहेगी अपनी भावनाओं की तुफान में बैह कर कोई भी फैसला करने से पहले एक बड़ फिर से सोच लें इस स्थिती में थोड़ी राहत पाने के लिए वेकार ये कलाप करें जो आपको सबसे ज़्यादा पशंद है इस तरीके सा आप माशिक रूप से संतुले थोने तक अपनी ध्यान को बाढ़ पाएंगी आजश का उपाए आश्य पातलक्ष में चीकी पूजा रात न करें शुब रहेगा जीवन में हमेशा सकरात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें आपका दिन शुब हूँ